So, Hello Guys, What's Up? और आज इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत सफागत है So, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Clash of Clans Season Challenges के बारे में So, Season Challenges के बारे में सभी डीटेल्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो आखीर तक बने रहे है So, before we do, let's get started So, जैसा के आप जानता है कि Clash of Clans 1st April से इस सीजन चैलेंजिस को लाँच करने वाली है So, और ट्रस में गाइस की यह बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है So, चलिए सुरू करता है So, Clan Games की तरह ही आपको यहाँवे भी चैलेंजिस दिये जाएंगे लेकिन वो चैलेंजिस सिर्फ और सिफ आपके लिए ही होंगे और उनको कम्प्लीट करते ही आपको दिये गए पॉइंट्स एस रिवाड आपको मिल जाएंगे जैसा जैसा आप पॉइंट्स कलक्ट करते हो जाएंगे वैसे वास आपको मिलती रहेंगी और यह शायद गोल्ड टार के होने वाला है क्योंकि यहाँपे जो गोल्ड का आपको सील्ड वाला चीन दिख रहा है आपके लिए इसको गोल्ड पास परचेस करना पड़ेगा शायद तो यहाँपे दो टीर्स होने वाला है सिल्वर एंग गोल्ड शिल्वर वार आपको फ्री में मिल जाएगा लेकिन गोल्ड वाले के लिए आपको पैसे खर्च करना पड़ेंगे और तो और मल्टी प्लेयर में आप लोग जितने भी रूपे की लूट करेंगे उतने ही पैसे आपके सीजन बैंग में भी जमा होते रहेंगे और यहाँ पे सीरा टार वाले के लिए जो स्पेस अवेलेबल है वह है 50, Paris और के सिजन बैंक की स्पेस होागी दो करोड़ पचास लाग गोल्डेन एलिक्जिर और दो कलाख फिफ्टी थाउजन डार्क तो सिल्वर पास जो सबको फ्री में मिलने वाला है उसमें आपको बिल्डर बुस्ट, रिचर्ड बुस्ट, ट्रेनिंग बुस्ट कुछ नहीं मिलेगा अब बात करते हैं ग्लैडियेडर के स्कीन के बारे में तो किसको मिलेगी सब वह आपको रिवर्ड पॉइंट में सबसे लाष्ट में मिलेगी और जिनके पास गोल्ड टियरों का सिफ उन्हीं को वह मिल सकती है और यहां से आप उसको सिलेट्ट या डिसलेक्ट कर सकते हो यह आपके उपर डिपेंड है जो पॉस्ट है जो गोल्ड और एलिक्जिर की और तो और जो डूरेशन है वो भी कम हो जाएगी और जो ट्रूप से जो काफी महेंगे लाइक पैका ड्राइगान्स वेच और पैनन तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगयो है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा I will see you in the next video तब तक के लिए बाइबाई टेक केर